नवरात्रि शुरू हो चुकी है। आपकी और आपकी पूरी फैमिली पे माँ के आशीर्वाद बनी रहे, ऐसी मेरी प्रार्थना है। आज मैं लेकर आ गई हूँ फलाहारी थाली। जो लोग नवरात्रि करते हैं पर फास्ट रख नहीं सकते हैं, उनके लिए ये थाली बेस्ट थाली है। आप इसे बनाकर अपनी नवरात्रि पूरी कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, अगर आप पहली बार मेरे चैनल में आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले बनाएंगे खीर। खीर के लिए हमने ले लिया है मखाना। मखाना फलाहारी है और बहुत ही टेस्टी बनती है इसकी खीर। तो सबसे पहले हमने एक कटोरी मखाना ले लिया है। मखाने को हम रोस्ट कर लेंगे और जैसे हम हल्के हाथों से क्रश करेंगे ना, बिल्कुल अच्छे से क्रश हो जाएगी, उतना हमें फ्राई करना है। उसे एक साइड में रखेंगे। फिर उसी पैन में हम क्या करेंगे, एक से डेढ़ चम्मच हम घी लेंगे और इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले थोड़े से ड्राई फ्रूट्स तल लेंगे और उसे निकाल लेंगे। ये गार्निशिंग के लिए है, लास्ट में ऑप्शनल है, बिल्कुल ही डालना चाहें तो डालें, बिल्कुल नहीं ना डालना चाहें तो बिल्कुल स्किप कर दें। थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम और थोड़े से किशमिश। पहले हम काजू और बादाम को तल लेंगे, लास्ट में किशमिश डालकर हम निकाल लेंगे तल के। देखिए जिस तरीके से मैं की हूँ बिल्कुल उसी तरीके से कीजिएगा। और इसी घी में अब हम डालेंगे समा की चावल को। समा की चावल आपको मार्केट में बहुत इजीली मिल जाएगी या तो फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी। बिल्कुल छोटे छोटे दाने होते हैं गोल गोल और इसे व्रत में खाया जाता है, ठीक है ना दोस्तों। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच समा का चावल और थोड़े से काजू, थोड़े से बादाम बारीक कटे हुए डाल लिए हैं। ये सारी चीज़ें थोड़ी सी भुन जाएगी तो यहाँ पे हम चिरौंजी की थोड़ी सी सीड्स लेंगे, इसे भी थोड़ी सी भून लेंगे। और यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट ले लेंगे, ये दो बड़े चम्मच हैं, इसे भी अच्छे से हम भून लेंगे। इसमें से जो भी चीज़ अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इन सभी को हम दो मिनट तक अच्छे से भुनेंगे और इसी में जो हमने रोस्टेड मखाने रखे थे पहले भुनकर उसे डाल लेंगे आधा, और आधा हम रख लेंगे अलग से। अब उसका हम क्या करेंगे वो भी देख लेते हैं। देखिए ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी है, इसे साइड में रखेंगे। और यहाँ पे मैंने दूध गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। यहाँ पे एक लीटर दूध मैंने लिया था, फुल फैट मिल्क लिया है मैंने, आप नॉर्मल भी ले सकते हैं। फुल फैट लोगे तो जो हमारी खीर बनेगी ना बहुत ही क्रीमी और रबड़ी की फीलिंग आएगी आपको खाते वक्त। सारी चीज़ों को हम दूध में डाल लेंगे और जो हमने थोड़े से मखाने अलग रखे थे उसे हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़े से काजू डालकर चार से पाँच काजू ले लेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। काजू नहीं तो आप बादाम डाल सकते हो, वरना दोनों ही स्किप करके सिर्फ मखाने को आप ग्राइंड कर लेंगे। इससे ना आपकी जो खीर की टेक्सचर होगी बहुत ही गाढ़ी होगी और बहुत ही क्रीमी होगी। यहाँ पे मैंने थोड़े से दूध में थोड़े से केसर भिगा के रख लिए थे कलर के लिए और खुशबू के लिए, तो मैंने डाल लिया है, उसे भी डाल लिया है। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, जो है उसी का इस्तेमाल कीजिए, जो नहीं है उसको स्किप कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो हमने मखाने और काजू का पाउडर बना लिया था उसे भी हम डालेंगे, मिला लेंगे। अब देखिएगा ये मखाने के जो पाउडर हमने डाला है ना, इसे डालते ही बहुत जल्दी है और खीर बहुत जल्दी बन जाती है और जो खीर बनेगी बहुत ही उसका टेक्सचर अच्छा रहेगा।
ऐसा होता है जब हम मखाने को थोड़ा सा ग्राइंड करके डालते हैं, काजू को थोड़ा सा ग्राइंड करके डालते हैं। पाँच मिनट से छः मिनट के अंदर ही आपकी खीर बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छी गाढ़ी हो चुकी है खीर। अब यहाँ पे हम आधी चम्मच इलायची पाउडर डाल लेंगे और मिला लेंगे और यहीं पे हम स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। मैं यहाँ पे तीन बड़े चम्मच चीनी ले रही हूँ, आप अपने मीठे के हिसाब से चीनी लेंगे और मिला लेंगे। चीनी डालने के बाद पाँच मिनट हम इसे उबालेंगे, अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि चीनी डालने के बाद थोड़ी सी पतली हो जाएगी खीर। उसके बाद जैसे ही पाँच मिनट आप उबाल लोगे, इसको पकाओगे, इसके बाद फिर से गाढ़ी हो जाएगी। यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुकी है और खीर बहुत अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। इसे हम ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे, वरना जब ये ठंडी होगी ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, टाइट हो जाएगी। तो बस इसी स्टेज में हमें क्या करना है, गैस को ऑफ करना है और खीर को थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर में आने देना है बाहर ही रख के। इसके बाद एक से दो घंटे आप फ्रिज में रख देंगे। अब हम बना लेंगे आलू और केले की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप सोच भी नहीं सकते, एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे आलू और केले की सब्ज़ी बनाने के लिए हम थोड़ी सी दो बड़े चम्मच के करीब हम मूंगफली ले लेंगे। मूंगफली को हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है अच्छे से। इसके बाद हम एक बड़ा चम्मच हम तिल ले लेंगे। आप तिल की जगह पे काजू भी ले सकते हैं या तो बादाम भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधी कप कद्दूकस किया हुआ नारियल, ताज़ा नारियल ले लिया है पानी वाली, उसे भी हम भून लेंगे। तीन से चार मिनट हम सारी चीज़ों को मिलाकर भुनना है, ठीक है। जैसे दो मिनट हमने बादाम भून लिया और एक मिनट तिल और एक मिनट नारियल। अब इन सभी को ठंडा कर लेना है और अब इसे हम पेस्ट बना लेंगे। पहले इन सभी को डालकर ग्राइंडर में डाल लेंगे और इसे एक बार हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दरदरा जब पिस जाएगी तब यहाँ पे हम कुछ और चीज़ें डाल लेंगे। पहले आप इसे बिल्कुल ग्राइंड कीजिएगा, ये नहीं कि सारी चीज़ें आप एक साथ ग्राइंड करने के लिए सोचो, ऐसा मत कीजिएगा, वरना अच्छे से पेस्ट बहुत अच्छे से नहीं बनेगी। यहाँ पे दो से तीन चम्मच हम ताज़ा दही ले लेंगे घर का और यहाँ पे आधे इंच अदरक का टुकड़ा मैं ले रही हूँ। आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो यहाँ हरी मिर्च भी आप यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ लाल मिर्च यूज़ कर रही हूँ, वो भी कश्मीरी लाल मिर्च, ठीक है, तीखा वाला यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप तीखा बिल्कुल अपने पसंद से लें। यहाँ पे देखिए पेस्ट बन चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक बॉल में शिफ्ट कर लेंगे और इसी जार में हम क्या करेंगे, एक मीडियम साइज़ का टमाटर लेंगे और उसका प्यूरी बना लेंगे। तो चलिए टमाटर को भी हम ग्राइंड कर कर एक प्यूरी बना लेते हैं। और यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं और जिसे मैंने बॉईल कर लिया था, उबाल लिया था और छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। यहाँ पे मैं आलू को छान लूँगी, आप चाहें तो ऐसे ही सब्जी में डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़े से कच्चे केले ले लिए हैं, उसे मैंने छीलकर पानी में डाल दिया ताकि काले ना हो। हम दोनों को ही छान लेंगे। अब आलू को भी छान लेंगे और केले जो हमने काट के रखे हैं उसे भी छान लेंगे। आप चाहें तो थोड़े से तेल में भी फ्राई करके निकाल सकते हैं। यहाँ पे टेस्ट अच्छी आने के लिए मैं यहाँ पे तल रही हूँ, इससे ना सब्ज़ी की जो टेस्ट होगी काफ़ी अच्छी आएगी। तो यहाँ पे आलू तल चुके हैं और इसी तरीके से केले को भी हम तल लेंगे और तलने के लिए तेल को अच्छे से गर्म ही रखिएगा, ठीक है। अच्छी गर्म तेल में ही छानिएगा और छानने के पहले पानी से केले को निकाल लीजिएगा ताकि पानी ना हो उसमें, तेल में वरना डालोगे तो छींटे आपके ऊपर आ सकती हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे केले और आलू दोनों ही छन चुके हैं। चलिए अब हम मसाले भी लगा लेते हैं, इसकी ग्रेवी कैसे बनाते हैं वो देख लेंगे। यहाँ पे मैं घी का यूज़ कर रही हूँ एक बड़ी चम्मच के करीब। आप चाहें तो तेल का यूज़ भी कर सकते हैं। बहुत कम मसालों में ही मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। यहाँ पे आधी चम्मच जीरा ले रही हूँ, साबुत जीरा, और यहाँ पे आधी चम्मच का कद्दूकस की हुई अदरक ले रही हूँ। आप यहाँ हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जितना हो सके कम तेल मसाला यूज़ करें, क्योंकि नवरात्रि का फास्ट बिल्कुल फलाहारी होती है, लेकिन ये थाली उनके लिए बन रही है जो फास्ट नहीं रख सकते हैं। तो हल्के तेल मसाले में ही सब्ज़ी बनाकर तैयार करें। यहाँ पे जो हमने एक मीडियम साइज़ का टमाटर पीस लिया था उसे हम डाल लेंगे तेल में, घी में, और इसे अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे कुछ सूखे मसाले डाल लेंगे। टमाटर का कलर इसलिए चेंज हुआ क्योंकि ब्लेंडर में पहले के मसाले लगे हुए थे ना, इस वजह से। आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर लिया है मैंने, और स्वाद अनुसार सेंधा नमक ले लिया है। इन सभी को अच्छे से भून लेंगे। देखिए मसाले आप ज़्यादा कम बिल्कुल कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। मैं बिल्कुल कम कम मसाले ले रही हूँ क्योंकि ये बिल्कुल नवरात्रि का थाली है, सात्विक थाली है, तो जितना कम मसाले लेंगे उतनी ही अच्छी होगी। तो देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से मसाले भुन चुके हैं, घी रिलीज़ हो चुकी है उससे। तो अब यहाँ पे हम जो मूँगफली, तिल और नारियल का पेस्ट बनाकर रखे थे उसे डाल लेंगे। अब इन सभी को अच्छे से भुनना है हमें, ताकि वापस से तेल और जो हमने घी लिया है ना एक चम्मच, वो वापस से आ जाए, इतना भुनना है। तो यहाँ पे हम थोड़ी सी पानी डाल लेंगे। जिस प्लेट में हमने मसाले को निकाला था उसमें थोड़ी सी पानी डालेंगे और इसको अच्छे से चलाते हुए रहेंगे, मसाले को अच्छे से भून लेंगे। मसाले को भुनने के लिए अच्छे से हम इसे थोड़ी थोड़ी देर के लिए ढकेंगे और अच्छे से मसाले को भुनने देंगे। देखिए यहाँ पे मसाले काफ़ी अच्छे से भुन चुकी हैं, घी बिल्कुल ऊपर आ चुकी है। यहाँ पे हम भुने हुए जो तले हुए केले और आलू रखे थे उसे भी अब हम यहाँ पे डालेंगे, क्योंकि हमारा जो मसाला है बहुत अच्छे से भुन चुकी है। मसाले में सब्जी को अच्छे से मिला लेंगे और हम अपने हिसाब से पानी डालेंगे। अगर ग्रेवी आपको ज़्यादा चाहिए तो दो से तीन ग्लास भी आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं एक ग्लास पानी डालूँगी और अगर आपको गाढ़ी सब्ज़ी चाहिए तो एक ग्लास डालें और थोड़ी पतली ग्रेवी चाहिए, चावल में आपको खाना है, समा के चावल आप बना रहे हो खाना है, तो यहाँ पे आप दो से तीन ग्लास पानी डाल सकते हो। ऑलमोस्ट आपकी सब्ज़ी गाढ़ी ही बनेगी क्योंकि इसमें मूंगफली डली हुई है तो बहुत ज़्यादा पानी सोख करती है, तो देख कर ही आप पानी डालेंगे, ठीक है। तो इसे अब हम क्या करेंगे, ढककर पाँच मिनट पका लेंगे। यहाँ पे मैं आधी चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी फ्रेश हरी धनिया बारीक कटे हुए डाल रही हूँ। इसे मिलाकर हम अब इसे धीमी आंच में पाँच से छः मिनट तक पकने देंगे ढककर बिल्कुल अच्छे से। हमारी सब्ज़ी बन चुकी है, पाँच से छः मिनट पका लेंगे और इसे सर्व कर लेंगे।
यहाँ पूरे सात मिनट हो चुके हैं धीमी आंच में पकाते हुए सब्जी को, और सब्जी काफ़ी अच्छे से पक चुकी है। तो इसे अब हम एक बॉल में शिफ्ट करेंगे और इसे एक साइड में रख लेंगे। चलिए अब नेक्स्ट recipe क्या है उसे देख लेते हैं। अब जो हम बनाने जा रहे हैं ये है सिंघाड़े की आटे की कड़ी। आप यहाँ पे राजगिरी आटा का यूज़ कर सकते हैं या फिर कुट्टू के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को कद्दूकस कर लिया है, वो भी कच्चा, कोई उबले हुए आलू नहीं है, कच्चे आलू हैं जिसको मैंने कद्दूकस करके पानी में रख लिया था। अब यहाँ पे मैं सिंघाड़े का आटा ले रही हूँ, आधी एक छोटी कटोरी के हिसाब से सात से आठ चम्मच आप ले सकते हैं। कटोरी से एक कटोरी ले लेंगे। यहाँ पे एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, एक चम्मच हरी मिर्च, मैंने एक ही हरी मिर्च ली है, और आधी चम्मच लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, एक चुटकी से दो चुटकी काली मिर्च और हरी धनिया। और यहाँ पे हमारे जो पकोड़े हैं उसे सॉफ्ट बनाने के लिए दही का यूज़ कर रही हूँ। आप मीठे सोडे का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे दही का ही प्रेफर कर रही हूँ। आप दही के साथ बनाकर देखें, आपके पकोड़े बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट अच्छे बनेंगे। यहाँ पे बैटर मिल चुकी है, अच्छे से बन चुकी है। अब तेल गरम कर लेंगे और यहाँ पे छोटे-छोटे हिसाब से अपने पकौड़े डालकर तल लेंगे, जैसे कि हम प्याज के पकौड़े वगैरह तलते हैं ना, बस सेम टू सेम, और या फिर कढ़ी के पकौड़े तलते हैं, बिल्कुल वैसे ही तल के हमें निकाल लेना है। कढ़ी बहुत ही झटपट से बनकर तैयार होने वाली सब्जी है। आप चाहें तो समा के चावल और कढ़ी बनाकर भी इंजॉय कर सकते हैं। उसकी वीडियो मैंने पहले ही शेयर कर रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। अगर आप ज़्यादा कुछ नहीं बना सकते हैं तो कढ़ी और चावल बना लें और नवरात्रि पूरा कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पकौड़े अच्छे से लाल हो चुके हैं, इसे हम निकाल लेंगे और दूसरा बैच भी इसी तरीके से तलकर निकाल लेंगे। ये recipe उनके लिए है जो भूखे नहीं रह सकते हैं पर फास्ट करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से आराम से फास्ट कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे हमारे सारे पकौड़े बनकर तैयार हैं। चलिए अब हम कढ़ी लगा लेते हैं। यहाँ पे हम एक कटोरी दही ले लेंगे। यहाँ पे मैं घर की ताज़ी दही ले रही हूँ, हल्की खट्टी है। अगर आप खट्टा पसंद नहीं करते हो तो बिल्कुल ताज़ी ले लें, हल्का भी खट्टा ना हो वैसा कर लें आप। और यहाँ पे आधी कटोरी दो चम्मच के करीब मैंने सिंघाड़े का आटा डाल लिया है और इनको अच्छे से ब्लेंड कर लिया ताकि आपस में ये मिल जाए। यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल गर्म होने के लिए कढ़ाई में डाल दिया है। कढ़ाई में मैंने आधी चम्मच पचफोरन ले लिया था और आधी चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक ले लिया है। और यहीं पे हल्का सा मैंने आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर ले लिया है। आप यहाँ पे हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं, करी पत्ता का यूज़ कर सकते हैं, सूखी लाल मिर्च की भी यूज़ कर सकते हैं। पर यहाँ पे मैं जितने कम मसाले यूज़ करूँगी उतना ही अच्छा है हमारी नवरात्रि के लिए। और एक से दो मिनट, एक से दो सेकंड के लिए मसाले भुन जाएं तो हम जो बैटर बना के रखें कढ़ी के लिए दही और सिंघाड़ी का आटे का, तो उसे डाल लेंगे और जार में ही थोड़ी सी पानी डालकर उसे भी डाल लेंगे।
अच्छे से चलाना है, कड़ी को अच्छे से चलाना है, दही फटनी नहीं चाहिए। आप बहुत अच्छे से विस्क कर ले लेंगे और हाथों से विस्क करते रहेंगे, चलाते हुए रहेंगे। जब हल्की गाढ़ी होने लगे तो यहाँ पे हम गरम-गरम पानी डाल लेंगे। इससे ना कढ़ी बहुत जल्दी बन जाती है। किसी भी सब्जी में अगर आप गर्म पानी का यूज़ करोगे तो वो फटाफट बन जाती है, है ना। तो यहाँ पे कढ़ी के लिए मैं दो ग्लास पानी का यूज़ की हूँ। अभी तो एक ग्लास डाली हूँ और डालूंगी मैं पानी। देखिए आप थिकनेस देखिए इसकी। और यहाँ पे मैंने और एक ग्लास पानी ले लिया है। मैंने दो ग्लास कढ़ी के लिए पानी ले लिया है। अब इसे अच्छे से उबाल आने देंगे। कढ़ी को अच्छे से चलाते हुए रहना है और थोड़ी थोड़ी देर के लिए ढकना है और निकाल कर फिर चलाना है। और जैसे ही अच्छे से उबाल आ जाएगी कढ़ी में हम पकौड़े डाल लेंगे और पकौड़े डालने के बाद पाँच मिनट तक हम इसे और पका लेंगे तो हमारी कढ़ी बनकर तैयार है। देखिए इसकी थिकनेस काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे हम पकौड़े पकौड़े जो बनाकर तल के रखे हैं उसे डाल लेंगे और बस पाँच मिनट के लिए इसे पकने देंगे और हमारी गर्मा गर्म कढ़ी बनकर तैयार है। आप कढ़ी चावल इंजॉय कर सकते हैं। अगर आप नवरात्रि नहीं भी कर रहे हो और सात्विक खाना खा रहे हो, लहसुन प्याज का आप यूज़ नहीं कर रहे हो घर में, तो आप इस तरीके से बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार हो गई है। तो देखिए यहाँ पे हमारी कढ़ी बन गई है। अब चलते हैं नेक्स्ट recipe की तरफ और इसे सर्व कर लेते हैं अलग बर्तन में। अब जो हम बनाने वाले हैं वो है आलू कचौड़ी, Sabudana vada और प्लेन पूरी। ये तीनों एक ही साथ ही हम बना लेंगे। इसके लिए हम ले लेंगे उबले हुए तीन मीडियम साइज़ के आलू, उबाले हुए ले लेंगे, उबले हुए, और इसे हम ग्रेट कर लेंगे। पहले सबसे पहले हम बनाएंगे आलू कचौड़ी। सब रेडी करेंगे। अब जो है ना छानने वाली चीज़ें तो रेडी करेंगे। यहाँ पे मैंने कद्दूकस कर लिया है आलू, उसमें आधा चम्मच ग्रेटेड अदरक डाल लिया है, एक हरी मिर्च डाली है, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च और स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी हरी धनिया। देखिए मैं मसाले बहुत कम कम यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ मैं आमचूर पाउडर ले रही हूँ। आमचूर का जो पाउडर है थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है, एक चम्मच। मसाले अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा यूज़ करें। आप देख सकते हो मैं बहुत कम कम मसाले यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे हमारी कचौड़ी की स्टफिंग तैयार है। अब आटा लगा लेते हैं। आटा के लिए हमने ले लिया है राजगिरी का आटा डेढ़ कप और यहाँ पे स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक और दो चम्मच ऑयल। मैं कहूँगी यहाँ पे ना आप ठंडी ऑयल का यूज़ कीजिएगा। मैं गरम-गरम तेल रखी हुई हूँ कढ़ाई में, उसी से मैंने लेके डाल लिया है। इससे क्या होता है मैं आगे बताऊँगी। आप बिल्कुल गर्म ऑयल यूज़ नहीं करेंगे, ठंडा ऑयल यूज़ करेंगे। और आटा रोटी जितना सॉफ्ट और हार्ड नहीं होना चाहिए, जैसे कचौड़ियाँ वगैरह हम बनाते हैं, बिल्कुल मीडियम होनी चाहिए, ठीक है। और थोड़ा सा जब हम आटे को सान लेंगे, मिला लेंगे, जब बना लेंगे तो हल्का सा हाथ में घी या तेल ले लेंगे और अच्छे से मसलते हुए मिला लेंगे। इससे क्या है ना, कचौड़ियाँ फटेगी नहीं आपकी। और अब तुरंत ही हम इसको रेस्ट होने के लिए रखेंगे नहीं, तुरंत ही लगा मतलब आटा लगी और हम कचौड़ियाँ बनाने के लिए तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हम छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे पेड़े के जैसा, ठीक है। रोटी जितना भी हम नहीं ले लेंगे बॉल्स, उससे थोड़ी थोड़ी छोटी, पूरी जितनी छोटी भी नहीं, रोटी जितनी बड़ी भी नहीं, ठीक है। समझ में आ गई आपको? आप देख सकते हो पेड़े की साइज़ कितनी है। तो सारों को हम एक साथ बना लेंगे और हाथों से मसलते हुए कटोरी की साइज़ बना लेंगे। कटोरी की तरह हम गोल कर लेंगे इसे।
और थोड़ी थोड़ी स्टफिंग हम इसमें क्या करेंगे, डालेंगे। आप चाहे तो बेलन की सहायता से आप बेल सकते हो, अगर आप इस तरीके से नहीं कर सकते हो तो। इस तरीके कटोरी बनाने के बाद एक चम्मच हम क्या करेंगे, स्टफिंग आलू की डालेंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत कम भी नहीं, ठीक है। बहुत ज़्यादा डालोगे तो फट जाएगी, कम डालोगे तो कचौड़ी में आलू आएगी नहीं, टेस्ट पता ही नहीं चलेगी। और चारों तरफ से दबाते हुए मोदक की शेप देते हुए हम इसे फोल्ड कर लेंगे। दबाते हुए फोल्ड करते जाओगे और ऊपर का हिस्सा जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा आएगा उसे हम निकाल कर नीचे वाले हिस्से को फोल्ड कर देंगे। थोड़ा सा ऊपर का हिस्सा निकाल लीजिएगा, वरना बीच की जो पूरी है ना मोटी हो जाएगी। अब इसे हम हल्का सा आटा लगाते हुए, राजगिरी का आटा ही लगाना है हमें, या तो आप तेल लगाकर बेल सकते हो। हल्के हाथों से चारों तरफ फैलाएंगे, इससे क्या होगी ना, आलू चारों तरफ चारों तरफ फैल जाएगी अच्छे से। स्टफिंग आपको खाते वक्त हर जगह से मिलेगी, ठीक है। देखिए पूरी की साइज़ में ही हमें बेल लेना है, ना ज़्यादा बहुत मोटा रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला कर लेना है, ठीक है। मैं आपको दिखाती हूँ इसकी साइज़ भी कितनी है। देखिए दोनों तरफ से आप देखिए बिल्कुल फटी नहीं है और आप इसकी जो साइज़ है पूरी की वो भी देख लीजिए। चलिए इसी तरीके से हम और भी पूरियाँ तैयार कर लेंगे। बस इसी तरीके से कटोरी आपको बनाना है, स्टफिंग भरना है और बेल लेना है हल्के हल्के हाथों से, ठीक है। गरम तेल का यूज़ नहीं करेंगे, वो आगे देखिएगा पूरी में होता क्या है। ठंडे तेल का यूज़ कीजिएगा। आप ऑयल अगर नहीं भी डालना चाहें तो स्किप कर दीजिएगा। ऑयल की जगह पर आप थोड़ी सी सूजी डाल लीजिएगा, इससे भी जो हमारी कचौड़ियाँ बनेगी ना बहुत क्रिस्पी बनेगी। तो देखिए यहाँ पे मैं दूसरी पूरी भी अच्छे से बेल ले रही हूँ। इसी तरीके से सारी पूरियाँ बेल लेंगे और थोड़े से इसी आटे में से थोड़े से प्लेन पूरियाँ भी मैं बेल ले रही हूँ। आप चाहें तो प्लेन पूरियाँ राजगिरी आटे का बना सकते हैं या फिर स्टफिंग वाली कचौड़ियाँ जैसा भी बना सकते हैं। जैसा आपको खाना अच्छा लगे आप उस तरीके से बनाकर रेडी कर सकते हो। देखिए यहाँ पे दूसरी पूरी भी तैयार है। दोनों साइड से देखिए बिल्कुल स्टफिंग फटी नहीं है और आप देख सकते हैं मोटाई बहुत ज़्यादा नहीं है, पतली भी नहीं है। यहाँ पे पूरियाँ हम बेल लेंगे थोड़ी सी हल्के से तेल लगाते हुए, जैसे नॉर्मल घर की पूरियाँ होती हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। पूरियाँ तो हमने यहाँ पे बेल कर तैयार कर लिया है। अब हम बना लेंगे साबूदाने का वड़ा। तो यहाँ पे देखिए मैंने साबूदाना पहले ही भिगा लिया था और इसका जो भिगाने का तरीका है ना, मैंने पहले एक साबूदाने की खिचड़ी बनाकर चैनल में डाली हुई है, उसमें मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि साबूदाने को इतने खिले खिले हम कैसे भिगा सकते हैं। तो आपको लिंक मिल जाएगी, आप उस वीडियो को भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के हम आलू ले लेंगे, जिसे हम अच्छे से स्मैश कर लेंगे, उसे ले लेंगे। आधी चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, हरी मिर्च एक से दो ले लेंगे, यहाँ पे काली मिर्च ले लेंगे और आमचूर का पाउडर ले लेंगे थोड़ा सा। और यहाँ पे रोस्टेड मूंगफली तीन से चार चम्मच ले लेंगे, हरी धनिया ले लेंगे थोड़ी सी और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। हमने क्या क्या लिया है, हरी धनिया, आलू और हरी मिर्च, कद्दूकस किया हुआ अदरक और काली मिर्च, रोस्टेड मूंगफली। और कोई मसाला हमने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, धनिया, लाल मिर्च, कोई भी मसाले और यूज़ नहीं किए। आप चाहें तो हल्का सा गरम मसाला भी आप ले सकते हो, बट मैंने नहीं लिया है। अब हाथों को, हाथों में तेल अच्छे से लगाते हुए अपने हम वड़े को बना लेंगे। अच्छे से गोल मिलाते हुए, दबाते हुए गोल गोल हल्का सा दबा लेंगे, पेड़े की साइज़ में दे देंगे। आप चाहें तो मेदू वड़े की शेप पे भी बना सकते हो या फिर प्लेन इसी तरीके से तलने के लिए आप रेडी कर सकते हो जल्दी जल्दी अगर आपको बनानी है तो।
देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हो गई है, बहुत आसानी से बड़ा बन जाती है। और इतनी मतलब अगर अगर आप इस तरीके से बनाओगे ना, आपके जो वड़े हैं साबूदाने के इतने क्रिस्पी बनेंगे, इतने टेस्टी बनेंगे, आपको खाकर दिल करेगी कि आप नॉर्मल टाइम पे भी इसे बनाओ और स्नैकिंग की तरह आप खाकर मज़े ले सको। देखिए यहाँ पे सारे वड़ों को हम बनाकर इस तरीके से तैयार कर लेंगे। तेल मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। पूरियाँ और साबूदाने के वड़े एक साथ हम तलकर निकाल लेंगे। बार बार तेल गर्म करना ठंडा करना थोड़ी टाइम ले लेती है, तो मैंने क्या किया, दोनों को ही रेडी कर लिया है एक साथ ही। अब तल लेंगे हम। देखिए यहाँ पे आधे वड़े को मैं बना लूँगी तलने के लिए, और जैसे तलती रहेगी ना बाकियों को भी बनाकर तैयार कर लूँगी। देखिए यहाँ पे वड़े आधे बनकर रेडी हो चुके हुए हैं और तेल गर्म हो चुकी है। तो हम यहाँ पे पूरी तल लेंगे सबसे पहले, जैसे कि नॉर्मल घर पे हम पूरियाँ तलते हैं ना, बिल्कुल वैसे। पूरियों को दोनों साइड से लाल कीजिएगा और निकाल लीजिएगा। इसी तरीके से हम कचौड़ियों को भी छान लेंगे और वड़े को भी छान कर निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं दिखाने के लिए दो पूरियाँ ही तली हूँ। अब यहाँ पे एक आलू की कचौड़ियाँ हम डालकर तल लेंगे। देखिएगा इसमें बुलबुले से पूरियों में आ रहे हैं, है ना। आपको आगे मैं दिखाती हूँ क्लियर। अगर आप गरम तेल डालते हो ना कचौड़ियों में तो ऐसी हो जाती है, जो बुलबुले से थोड़े थोड़े आ रहे हैं ना, अगर आप गरम तेल नहीं डालोगे ना, बहुत अच्छी जैसे पूरियाँ हमारी फुली फुली बनी है ना, बिल्कुल वैसे कचौड़ियाँ भी होंगी। तो आप वो वाली गलती मत कीजिएगा। मैंने जल्दी जल्दी में ही वो गरम तेल डाल लिया, मैं चाहे तो आपको नहीं बता सकती थी, बट मेरे को मेरा बताना बहुत ज़रूरी है कि आप ये गलती ना करो, ठीक है। तो देखिए दोनों तरफ से हम मीडियम फ्लेम में लाल करेंगे ताकि अंदर की जो स्टफिंग है, अंदर से आटा अच्छे से पके, ना कि ऊपर से सिर्फ लाल हो जाए। फ्लेम को बिल्कुल जब आप पूरियाँ तलोगे हाई रखोगे, जब कचौड़ियाँ तलोगे मीडियम कर दोगे, ठीक है ना दोस्तों। इस तरीके से कचौड़ियाँ आप तल लोगे। यहाँ पे मैंने तीन से चार कचौड़ियाँ तल ली हैं। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को हाई करेंगे और साबूदाने के जो बड़े हमने बनाकर रेडी किए हैं उसे डालेंगे। देखिए एक साथ सब मत डाल दीजिएगा, एक डालिएगा रुकिएगा, एक डालिएगा रुकिएगा, थोड़ा सा गैप देते हुए डालिएगा, वरना ना एक दूसरे से चपक सकती है। थोड़ी स्टिकी होती है ना साबूदाना, तो वो प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आप थोड़ा गैप दे दे के डालोगे तो बिल्कुल ही मतलब चिपकेगी नहीं। और जैसे सारे वड़े आप डाल दोगे, पाँच डाल लो, छः डाल लो, उसके बाद आप क्या करोगे, फ्लेम को बिल्कुल मीडियम टू लो कर देंगे, है ना। हाई फ्लेम में डालने के बाद चपके ना, इसलिए फ्लेम को लो करोगे, अलट पलट करते हुए तलने दोगे इसको अच्छे से। तब क्या होगी ना, आपकी जो साबूदाने वड़े हैं ना क्रिस्पी बनेगी और काफ़ी लंबे टाइम तक क्रिस्पी रहेगी। ऐसे नहीं करोगे ना तो एक एक आधे घंटे में ही फिर ये सॉफ्ट पड़ जाती है। देखिए यहाँ पे कितनी अच्छी गोल्डन कलर आ चुकी है, थोड़ी सी और कलर आने देंगे। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से हमारा जो है साबूदाने का वड़ा रेडी हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे। अच्छे से छान लीजिएगा, ऑयल बहुत ज़्यादा इसमें होती है तो आप टिश्यू पेपर में निकाल लीजिएगा। और इसी तरीके से सेकेंड बैच को भी आप फ्राई करके तलकर आप निकाल सकते हो। फ्लेम को हाई रखिएगा डालते वक्त, फिर मीडियम टू लो फ्लेम कर दीजिएगा तल, तलने के पूरे टाइम पे, ठीक है, ताकि आपकी जो बड़े हैं अंदर से क्रिस्पी बनकर तैयार हो। तो इसे हम निकाल लेंगे और चलिए सारी चीज़ें बन चुकी हैं, अब देख लेते हैं सर्विंग।
दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लग रही हो, चीज़ें अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ अगर आप यहाँ तक आए हो वीडियो को देखते हुए, चीज़ों को देखते हुए, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। ये सारी recipe उन सभी के लिए है जो फास्ट में भूखे नहीं रह सकते हैं, तो प्लीज़ इस recipe को बनाएं और अच्छे से नवरात्रि करें। मन में कोई गिल्ट ना रखें कि हम नवरात्रि नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि हम भूखे नहीं रह सक-, नहीं रह सकते हैं, है ना। तो आप इस तरीके से सात्विक खाना, फलाहारी खाना बनाएं और माँ का पूजा करें। देखिए दोस्तों, मैं प्लेट लगा रही हूँ और आप सभी भी इस तरीके से बनाएं और इन्जॉय करें और माता रानी का अच्छे से स्वागत करें। अपने अपने घरों पे नौ दिन माँ के साथ जुड़े हुए रहें। मिलती हूँ किसी अच्छी वीडियो के साथ आप सभी से, तब तक के लिए अपने अपनी फैमिली का ख्याल रखें। हैप्पी नवरात्रि आप सभी को। जय हिंद, जय भारत।